जय हिंद साथियों। तो फाइनली आज की डेट में आपको जानकारी देने वाले हैं एक सरकारी नौकरी के बारे में। ये जो वैकेंसी निकल के आ रही है बीएसएफ की तरफ से निकल के आ रही है, जी हाँ, सीमा सुरक्षा बल की तरफ से इसका नोटिफिकेशन जारी किया गया, जिसके बारे में आपको पूरी जानकारी स्टेप बाय स्टेप देने वाला हूँ। कब से कब तक ये आपका फॉर्म भरा जाएगा, इसमें उम्र क्या रखा गया, किस क्वालिफिकेशन पर ये आपका फॉर्म भरा जाएगा। तो क्वालिफिकेशन में आपको सबसे पहले बता देता हूँ, यदि आप दसवीं पास हैं, आईटीआई पास हैं तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। यदि यहाँ पर पोस्ट की बात करें तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, जो इसमें आपको पोस्ट देखने को मिल जाती है साथियों, ये आपका ट्रेडमैन के अंतर्गत आपको वैकेंसी देखने को मिल जाती है। बीएसएफ की तरफ से 2023 में ये नोटिफिकेशन जारी किया गया। नीचे भी आप यहाँ पर देखेंगे तो आपको इसका डेट देखने को मिल जाएगा, 30 जनवरी 2023 को ये नोटिफिकेशन जारी किया गया। मैं आपको सबसे पहले डेट इसलिए दिखा दे रहा हूँ क्योंकि बहुत सारे छात्रों का ये कमेंट रहता है, सर ये पुराना नोटिफिकेशन है, इसलिए मैं आपको पहले डेट दिखा दिया। अब यहाँ पर बात करते हैं पोस्ट की, किन पोस्ट पर वैकेंसी निकाली गई और कितने यहाँ पर टोटल पोस्ट है। टोटल पोस्ट की बात करें तो चौदह सौ, चौदह सौ यहाँ पर दस आपको टोटल पोस्ट देखने को मिल जाती है, जिसमें मेल के लिए तेरह सौ तिरालीस सीट खाली है और फीमेल कैंडिडेट के लिए सड़सठ सीट खाली है। जिसमें साथियों यहाँ पर जो आपको पोस्ट देखने को मिल जाता है ट्रेड्समैन के अंतर्गत, यहाँ पर देख सकते हैं। और इसमें जो आपको पेमेंट दिया जाएगा पे मैट्रिक्स लेवल थ्री के अंतर्गत इक्कीस हजार सात सौ रुपये से स्टार्टिंग है और उनहत्तर हजार सौ रुपये तक आपको पेमेंट देने की बात की गई। जो यहाँ पर गवर्नमेंट का जो अलाउंस है, जो यहाँ पर रेट रखा गया उसी के अनुसार मैं आपको जानकारी दे रहा हूँ, जो कि सेंट्रल और जो गवर्नमेंट का जो यहाँ पर न्यूज के अंतर्गत आपका ये नोटिफिकेशन जारी किया गया, इसमें साफ तौर पे लिखा भी गया है। नीचे आप आएंगे स्क्रॉल करते हुए तो यहाँ पर आपको पोस्ट देखने को मिल जाता है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, मैंने शुरुआती टाइम में आपको बताया कि इसमें दसवीं पास और प्लस जो छात्र आईटीआई कंप्लीट किए वो लोग फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे, या केवल आप दसवीं पास हैं आईटीआई नहीं किए तो भी आप फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। यदि यहाँ पर पोस्ट की बात करें तो देखिए यहाँ पर आपको कांस्टेबल जो कि कुवर के अंतर्गत और यहाँ पर आपको ट्रेलर, प्लम्बर और यहाँ पर painter, electrician, pump operator, draughtsman और यहाँ पर अपहोल्स्टर के अंतर्गत और यहाँ पर टिन स्मिथ के अंतर्गत भी देखने को मिल जाता है। ये जो आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है साथियों, इसमें आपका आईटीआई मांगा गया है। और यदि आप बात करें नॉन आईटीआई के छात्रों के लिए तो नॉन आईटीआई के छात्रों के लिए यहाँ पर कुक के अंतर्गत, उसके बाद यहाँ पर वेटर कैरियर और यहाँ पर वाशरमैन और बाबर और यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है स्वीपर और यहाँ पर वेटर और मेल और यहाँ पर खोजी माली और यहाँ पर खोजी के अंतर्गत देखने को मिल जाता है। इसमें जो यहाँ पर सीट आपको टोटल देखने को मिल जाती है तेरह सौ तिरालीस यहाँ पर टोटल सीट है, जो कि ऑल इंडिया के लिए वैकेंसी निकाली गई है। अब यहाँ पर बात करते हैं साथियों फीमेल के लिए, तो फीमेल के लिए जो यहाँ पर दसवीं पास के जो छात्र हैं वो लोग फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे, जो फीमेल कैंडिडेट है, जिससे कि यहाँ पर कुबर है, आपको ट्रेलर और यहाँ पर देखने को मिल जाता है और यहाँ पर प्लम्बर देखने को मिल जाता है, पेंटर है, कुक है, वाटर कैरियर है, उसके बाद यहाँ पर वाशरमैन है, बार्बर है और यहाँ पर आपको स्वीपर और यहाँ पर माली देखने को मिल जाता है। खोजी का इसमें मेल कैंडिडेट के लिए नहीं, मेल कैंडिडेट में केवल देखने को मिल रहा है, यहाँ पर फीमेल के लिए देखने को नहीं मिल रहा है। अब यहाँ पर बात करते हैं, यहाँ पर देखिए ये कैसे फॉर्म को अप्लाई करना है। तो ये जो फॉर्म केवल एक्सेप्ट किया जाएगा ऑनलाइन मोड से ये एक्सेप्ट किया जाएगा, जो इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ से आप इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। नीचे आप आएंगे स्क्रॉल करते हुए तो देखिए इस रिक्वायरमेंट के बारे में इन्होंने पूरी जानकारी यहाँ पर डिटेल्स में दे रखी है, जो कि आप यहाँ पर देखिए जो छात्र यहाँ पर फोर नंबर में फॉर्म भरने वाले हैं, ये फोर नंबर में देखिए उनको बारे में ये जानकारी कंफर्म हो जाएगी कब से आपका फॉर्म भरा जाएगा। तो देखिए लास्ट डेट फॉर्म जो यहाँ पर एक्सेप्ट किया जाएगा, ध्यान रखिएगा जो इसका अनाउंस किया गया है, जो फॉर्म यहाँ पर जो नोटिफिकेशन अनाउंस किया गया है उससे यहाँ पर तीस दिनों तक ये आपका फॉर्म भरा जाएगा। मैं आपको बता देता हूँ, अभी जो ये नोटिफिकेशन देख रहे हैं इसकी ऑफिशियल वेबसाइट से आप ये नोटिफिकेशन नहीं देख रहे हैं, ये अभी जारी किया गया एक न्यूज के अंतर्गत, जो कि अभी इसका जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है ये जारी नहीं किया गया और इसकी डिटेल्स में अभी जानकारी नहीं आई है। तो जब इसका नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा बीएसएफ की जो ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर, तो आपको समझ में आ जाएगा कब से आपका फॉर्म भरा जाएगा और इसकी लास्ट तिथि क्या है। लेकिन ये इन्होंने कंफर्म कर दिया है कि तीस दिनों तक ही आपका फॉर्म भरा जाएगा। नीचे आप आएंगे स्क्रॉल करते हुए तो आपको उम्र के बारे में भी पूरी जानकारी देखने को मिल जाती है, कितने उम्र के छात्र इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। तो देखिए साथियों, अठारह से जो छात्र पच्चीस वर्ष के हैं वो लोग फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे और जो भी यहाँ पर छूट दी जाती है गवर्नमेंट की तरफ से एस सी, एस टी और ओबीसी छात्रों के लिए, सेम आपको ये भी आपको देखने को मिल जाएगा। तो बिल्कुल आपको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, जो कैटेगरी के अंतर्गत छूट दी जाती है वो आपको छूट मिलने वाली है। अब यहाँ पर बात करते हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में। तो देखिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन के नीचे आप यहाँ पर फर्स्ट नंबर में देखेंगे तो आपको देखने को मिल जाता है फॉर ट्रेड्स आप कांस्टेबल के अंतर्गत आपको यहाँ पर कारपेंटर और प्लम्बर, पेंटर, इलेक्ट्रीशियन और पंप ऑपरेटर और यहाँ पर आपको डॉपमैन और यहाँ पर आपको अपहोल्स्टर और यहाँ पर आपको इसमें ट्रेन स्पीड के अंतर्गत जो देखने को मिल जाता है, इसमें आपका जो मांगा गया आईटीआई मांगा गया। यदि आपने आईटीआई यहाँ पर कंफर्म कर लिया है, ठीक है, तो आप फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। ध्यान रखिएगा जो आपका आईटीआई का कोर्स होना चाहिए वो दो साल का होना चाहिए और साथ में आपका यहाँ पर दसवीं पास प्लस आईटीआई रखा गया है। और जो आईटीआई का कोर्स कंप्लीट होना चाहिए साथियों, इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट से आपका कंप्लीट होना चाहिए आपका आईटीआई, ठीक है। इसमें कोई यहाँ पर ये चीज़ नहीं बताई गई है कि आप एनसीबीटी से आईटीआई के हैं या एससीवीटी से तो भी फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। आप किसी भी यहाँ पर तरह से आईटीआई कंप्लीट कर चुके हैं तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। दूसरी चीज़ ध्यान रखिएगा, यदि आपके पास यहाँ पर आईटीआई का कोर्स कंप्लीट नहीं है तो यहाँ पर एक साल का यदि आपके पास आईटीआई का कोर्स कंप्लीट है और साथ में आपका एक्सपीरियंस भी एक साल का कंप्लीट है यहाँ पर, तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। ध्यान रखिएगा। ये नीचे आप आएंगे स्क्रॉल करते हुए तो यहाँ पर जो आपको ट्रेड देखने को मिल रहा है जो कि यहाँ पर कोबर है और यहाँ पर ट्रेलर आपको देखने को मिलता है और यहाँ पर वाशरमैन और बार्बर और इसमें स्वीपर जो यहाँ पर देखा गया और माली और यहाँ पर खोजी, इसमें जो आपका किया जाएगा स्किल टेस्ट किया जाएगा, ठीक है, ध्यान रखिएगा। तो इसमें जो आपका क्या किया जाएगा, यहाँ पर आपका स्किल टेस्ट किया जाएगा।
इसमें सबसे पहले क्या आता है, आपका एडमिट कार्ड आएगा, उसके बाद रैली होगा, उसके बाद ट्रेड टेस्ट किया जाएगा, उसके बाद यहाँ पर आपका रिटन एग्जाम होगा। तो इस तरह आपका जो प्रोसेस है वो चलने वाला है। तो जो छात्र यहाँ पर दसवीं पास हैं वो लोग जो अप्लाई कर पाएंगे। दूसरे नंबर पे आप देखिए, जिसमें आपको यहाँ पर कुबर ट्रेलर और यहाँ पर अदर अदर जो पोस्ट यहाँ पर दसवीं पास पे देखने को मिल रहा है, इसमें आप दसवीं पास हैं तो फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे, ध्यान रखिएगा। नीचे आप आएंगे साथियों स्क्रॉल करते हुए तो तीसरे नंबर पर आप देखिए, इसमें जो आपको कुक और यहाँ पर वाशर कैरियर और यहाँ पर वेटर और यहाँ पर आपको अदर जो यहाँ पर सीट देखने को मिलेगी, इसमें जो आपका होना चाहिए आईटीआई होना चाहिए और एनएसक्यूएफ लेवल से आपका जो होना चाहिए, ये ध्यान रखिएगा स्किल आपका होना चाहिए, जो कि नेशनल स्किल यहाँ पर कहा गया है। तो ये आपके पास है तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे, अन्यथा आप इस फॉर्म को अप्लाई नहीं कर पाएंगे। नीचे आप आएंगे स्क्रॉल करते हुए तो यहाँ पर आपको इसके बारे में फिजिकल स्टैंडर्ड के बारे में यहाँ पर पूरी जानकारी दे रखी है। जैसे कि देखिए फॉर ऑल कैंडिडेट यहाँ पर कहा गया है कि जो उनकी हाइट होनी चाहिए एक पैंसठ होनी चाहिए और जो चेस्ट होना चाहिए वो यहाँ पर पचहत्तर से अस्सी होना चाहिए और फीमेल के लिए एक पचपन रखा गया, जो कि चेस्ट की यहाँ पर कोई भी बात नहीं की गई है। लेकिन यहाँ पर ध्यान रखिएगा, जो छात्र यहाँ पर देखिए, जो छात्र यहाँ पर जो आते हैं यूनियन टेरिटरीज के अंतर्गत आते हैं उनको यहाँ पर छूट भी दी जा रही है। तो एक साठ उनका यहाँ पर रखा गया है मेल कैंडिडेट के लिए और यहाँ पर फीमेल के लिए एक अड़तालीस रखा गया है और मेल के लिए यहाँ पर जो चेस्ट रखा गया है वो पचहत्तर से अस्सी रखा गया है। और जो छात्र यहाँ पर आते हैं जो शेड्यूल्ड ट्राइब के अंतर्गत आते हैं उनके लिए एक सौ अंठावन रखा गया है और यहाँ पर जो उनका चेस्ट रखा गया है पचहत्तर से अस्सी है और फीमेल के लिए एक सैंतालीस यहाँ पर रखा गया है, हाइट ध्यान रखिएगा। इसी तरह यहाँ पर जो भी छात्र यहाँ पर आते हैं जो कि अदर स्टेट के अंतर्गत आते हैं उनको यहाँ पर छूट भी देखने को मिल जाती है। बहुत सारे आपको यहाँ पर और छूट भी देखने को मिल जाती है। जैसे कि यहाँ पर जो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट के अंतर्गत आते हैं, जो कि यहाँ पर अरुणाचल प्रदेश हो गया, मैनपुरी हो गया, मेघालय हो गया, मिजोरम हो गया, नागालैंड हो गया, सिक्किम हो गया, त्रिपुरा हो गया, उनको यहाँ पर जो देखने को मिल जाती है हाइट में छूट और यहाँ पर चेस्ट में छूट भी देखने को मिल जाती है। तो इस तरह आप अपना यहाँ पर स्टेट के अनुसार यहाँ पर पूरी जानकारी देख सकते हैं। अब यहाँ पर साथियों स्क्रॉल करते हुए जब नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है इसके बारे में कुछ अदर जानकारी, जो भी यहाँ पे एडवर्टाइजमेंट और यहाँ पर आपको जारी किया गया ये आपका एक न्यूज के अंतर्गत जारी किया गया। अभी इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं जारी किया गया, जिसके बारे में अभी डिटेल में जानकारी नहीं आई है कि कब से आपका फॉर्म भरा जाएगा। जब भी फॉर्म भरना स्टार्ट होगा मैं आपको जानकारी जरूर दूंगा।